नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजिंक्य, आप सभी का स्वागत करता हूं Truck Talks के इस नए एपिसोड में। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं आयशर की तरफ से लॉन्च किए गए एक अपग्रेडेड प्रोडक्ट के बारे में, यानी कि 12 फीट डेक लेंथ की नई Eicher Pro 2049 smart city truck. दोस्तों, बहुत दिनों बाद हम truck talk style old school pictorial video बना रहे हैं। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और इस वीडियो का लाइक बटन भी दबा दीजिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, बी एस थ्री और बी एस फोर एमिशन नॉर्म्स के दौरान आयशर ने 1049 इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया था और इस प्रोडक्ट को लॉन्च करते ही आयशर ने पिकअप सेगमेंट्स और एलसीवी सेगमेंट्स के बीच में एक नया सेगमेंट स्थापित किया और इस सेगमेंट को बढ़िया तरीके से टारगेट किया। अंडर 5 टन कैटेगरी में ये गाड़ी काफी बढ़िया तरीके से परफॉर्म करने लगी और इसी प्लेटफॉर्म पर आधारित आयशर ने बी एस फोर और बी एस सिक्स एमिशन नॉर्म्स में आयशर प्रो 2049 का निर्माण किया। जल्द ही आयशर प्रो 2049 भारत का एक चहीता छोटा ट्रक बन गया। साढ़े दस फीट की डेक लेंथ और लगभग ढाई टन के पेलोड के साथ ये गाड़ी कई ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स में फेमस हुई और जल्द ही आयशर ने इसके डीजल मॉडल के साथ साथ सीएनजी मॉडल भी लॉन्च किया, जो बहुत ज्यादा मात्रा में फेमस हुआ दोस्तों। और अब हाल ही में आयशर ने अपने 2049 को एक काफी बढ़िया अपग्रेड दिया है, जिसमें आपको 12 फीट लंबा डेक लेंथ दिया जाता है, जिससे आप अधिक प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आइए इस वीडियो में जान लेते हैं आयशर की नई प्रो 2049 12 फीट की स्मार्ट सिटी ट्रक के कंप्लीट टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस और अन्य चीजों के बारे में। इस नए वेरिएंट में सबसे बड़ा बदलाव यह है कि इसमें 12 फीट लंबा डेक लेंथ दिया गया है और साथ ही में अगर आपको पता होगा तो आयशर की 2049 जो गाड़ी थी वो व्हाइट कलर में बेची जाती थी और इस नए वेरिएंट में आयशर का पारंपरिक गोल्डन ब्राउन कलर दिया गया है, जो आयशर की बड़ी ट्रक्स में भी आता है, जिसकी वजह से गाड़ी दिखने में काफी सुंदर लगने लगी है। आइए इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में जान लेते हैं। इसमें आयशर का E three sixty six B S six component two litre का three cylinder inline diesel B S six engine लगाया गया है, जो इसे 100 एचपी की ताकत और दो सौ पिचासी न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है। साथ ही में इसमें आयशर का नया E T three zero S five five speed manual gear box hybrid gear shift lever के साथ दिया गया है, जिसमें आपको 280 मिलीमीटर डाया का क्लच दिया गया है। इसमें आगे और पीछे दोनों एक्सल्स पर semi elliptical laminated leaf spring type suspension with shock absorbers दिया गया है। आइए अब बात करते हैं बिजनेस की। गाड़ी का जीवीडब्ल्यू यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट है 4995 केजीज का और इसमें आपको अप्रोक्सीमेटली 2.3 टन का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है। इसका व्हील बेस है 3370 मिलीमीटर्स का और इसका टर्निंग सर्कल डायमीटर है 13.1 मीटर का। इतने छोटे टर्निंग सर्कल डायमीटर के बदौलत ये गाड़ी शहरों के लिए काफी बेस्ट है। साथ ही में 7 लीटर का डीजल फ्यूल टैंक और 19 लीटर का एडब्लू टैंक इसमें दिया गया है। दोस्तों, मेन बदलाव इसमें किया गया है पीछे के लोडिंग ट्रे में। लंबाई है 12 फीट की और चौड़ाई है 6 फीट 6 इंच की। बड़ा ट्रे यानी कि बड़ा मुनाफा।
इसमें आपको सात सोलह के चौदह प्लाई रेटिंग के टायर्स मिल जाते हैं। और भाई लोग माइलेज एवरेज की बात करें तो हम आयशर की प्रो 2049 के 10 फीट वेरिएंट जितना ही माइलेज यानी कि लगभग साढ़े नौ से 10 किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज इस गाड़ी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों गाड़ी का माइलेज गाड़ी को चलाने का तरीका, गाड़ी में की हुई लोडिंग और रास्ते की कंडीशन पर निर्भर करता है, इस चीज का जरूर ध्यान दीजिएगा। ये गाड़ी आयशर के यूटेक सिक्स प्लेटफॉर्म पर बनाई गई है। इसमें 1.8 मीटर का मजबूत ड्यूअल पैनल स्ट्रॉन्ग कैबिन मिल जाता है जो सेफ्टी के मामले में नंबर वन है। उसी के साथ साथ ऑल व्हील डिस्क ब्रेक इसमें दिए गए हैं जो इसकी स्टॉपिंग पावर बढ़ा देते हैं। साथ ही में खूबसूरती निखारने के लिए और सेफ्टी प्रिकॉशंस के लिए आगे की ओर डीआरएल यानी कि डे टाइम रनिंग हेडलैम्प्स, उसी के साथ साथ एंटी रोल बार भी दिया गया है। और इस गाड़ी में मेरा फेवरेट फीचर यानी कि क्रूज कंट्रोल का फीचर भी दिया गया है जो खासकर हाईवेज पर काफी मददगार साबित होता है। दोस्तों गाड़ी के प्राइसिंग के बारे में तो फिलहाल मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आया है, लेकिन हम इसे आयशर प्रो 2049 से थोड़ा ज्यादा यानी कि लगभग 12 से 13 लाख रुपए तक एक शोरूम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप आपके नजदीकी आयशर के शोरूम अथवा डीलरशिप पर जरूर संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों ये गाड़ी किन लोगों के लिए है? अगर आप पिकअप्स का बिजनेस करते हैं और आपको फ्लीट में एक ऐसी गाड़ी चाहिए जो बिल्कुल पिकअप्स और एलसीवी ट्रक्स के बीच में फिट बैठे, तो आप ये गाड़ी जरूर देख सकते हैं। 12 फीट के डेक लेंथ के साथ गाड़ी कई सारे एप्लीकेशंस में इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि parcel and courier, e commerce, FMCG, white goods, PVC pipes, PVC tanks, industrial goods, furniture, household material, electronics इत्यादि कई सारे शहरी तथा हाईवे एप्लीकेशंस में आप इस गाड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस गाड़ी पर एक साल या अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी मिलती है। उसी के साथ साथ तीन साल या अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी इंजन और गियरबॉक्स पर कंपनी की ओर से दी गई है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आयशर की नई प्रो 2049 12 फीट के डेक लेंथ के साथ स्मार्ट सिटी ट्रक, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं ऐसी किसी खूबसूरत गाड़ी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs, Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।